kiara advani ने साल 2014 में फुगली से अभिनय की शुरुआत की। उन्हें M S Dhoni the untold story के बाद अधिक लोकप्रियता मिली। kiara advani का जन्म 31 जुलाई उन्नीस सौ बानवे को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। वह कॉमेडी और रोमांटिक फिल्म अभिनय के लिए जानी जाती हैं। कियारा का जन्म 31 जुलाई उन्नीस सौ बानवे को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। वह अपने परिवार में आलिया आडवाणी के नाम से भी जानी जाती हैं। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा कैथेड्रल और जॉन कॉनन स्कूल मुंबई से की थी। बाद में उन्होंने मुंबई के जय हिंद कॉलेज से मास कम्युनिकेशन में स्नातक किया। वे कम उम्र से ही एक अभिनेत्री के रूप में भारतीय शोबिज़ क्षेत्र में अपना करियर बनाना चाहती थीं। एक अच्छी अभिनेत्री होने के साथ साथ वह अपने अकादमिक करियर में भी अच्छी रहीं। यहाँ तक कि उन्होंने बारहवीं कक्षा में बानवे फीसद अंक हासिल किए थे। यह गुड लुकिंग एक्ट्रेस सिंधी परिवार से ताल्लुक रखती है। उनके पिता का नाम जगदीश आडवाणी है, जो एक जाने माने बिजनेसमैन हैं, और उनकी मां का नाम जेनेविव जाफरी है, जो कि एक शिक्षिका हैं, जो आधे ब्रिटिश और आधे मुस्लिम समुदाय से ताल्लुक रखती हैं। इनका एक छोटा भाई है जिसका नाम मिशाल है, जो यूएसए में पढ़ता है। वह पूर्व बॉलीवुड अभिनेता स्वर्गीय सईद जाफरी और दिग्गज अभिनेता स्वर्गीय अशोक कुमार की पोती हैं। खूबसूरत दिखने वाली यह अभिनेत्री फिलहाल अविवाहित है। उनके रिश्ते को लेकर कई तरह की अफवाहें थी। दरअसल वह अपनी एक्टिंग स्किल को बढ़ाने में लगी हुई हैं। कियारा ने अपने अभिनय की शुरुआत एक comedy Hindi drama social thriller film Fugly से की थी, जिसका निर्देशन कबीर सदानंद ने किया है। इस फिल्म में उन्हें उनके अभिनय को लेकर सकारात्मक टिप्पणियां मिली थी, लेकिन फिल्म एक महत्वपूर्ण और व्यावसायिक विफलता थी। हालांकि यह 180 मिलियन के बजट पर 148 मिलियन की कमाई करने वाली व्यावसायिक निराशा के रूप में उभरा। उसके बाद उनकी अगली film M S Dhoni the untold story भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान एम एस महेंद्र सिंह धोनी के बारे में थी। उन्होंने बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के साथ अभिनय किया, जिसमें सुशांत और एम एस धोनी और कियारा ने साक्षी रावत का वास्तविक जीवन चरित्र निभाया, जो रोमांटिक और नाटकीय नाटक के बाद साक्षी बन गई। हालांकि ये फिल्म दुनिया भर में दो दशमलव एक छह बिलियन से अधिक की कमाई के साथ सबसे सफल फिल्मों में से एक बन गई। 2017 में वह नवोदित अभिनेता मुस्तफ़ा बर्मावाला के साथ एक और बॉलीवुड फिल्म मशीन में दिखाई दी। इस फिल्म को आलोचकों ने नकारात्मक समीक्षा दी। वह महेश बाबू के साथ भारत अने नेनु फिल्म के साथ तेलुगु फिल्म उद्योग में भी दिखाई दी। हाल ही में वे शाहिद कपूर के साथ संदीप वांगा की कबीर सिंह में दिखाई दी थी। कबीर सिंह तेलुगु ब्लॉकबस्टर अर्जुन रेड्डी की आधिकारिक रीमेक है। यह फिल्म शाहिद कपूर की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली हिट फिल्म बनकर उभरी है। फिलहाल kiara advani कार्तिक आर्यन की फिल्म भूल भुलैया में मुख्य किरदार में हैं।